नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय। आज हम रिव्यू करेंगे टी वी एस Ntorq एक सौ पच्चीस एक्स टी वेरिएंट का। शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे Shree Balaji Tvs का, जिन्होंने हमें वीडियो बनाने की परमिशन दी है। शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दिए गए नंबर पर आप कॉल कीजिए और विजिट कीजिए Shree Balaji T V S. चलिए आज का रिव्यू स्टार्ट करते हैं। ये आप neon colour scheme with new graphics के साथ देख रहे हैं। प्राइस शुरू होती है इसकी एक लाख नौ हज़ार दो सौ तेईस रुपये एक्स शोरूम। चलिए चाबी मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ ऐसी दिखती है T V S Ntorq X T variant की। देखिए टी वी एस का लोगो और टी वी एस की बैजिंग मिलेगी आपको इसके ऊपर। स्मार्ट कनेक्ट ऐप मिलेगा, जिसके द्वारा आपका जो फ़ोन है वो कनेक्ट हो जाएगा स्कूटर के साथ। उसके अंदर social media notification, best lap alert, food delivery notification, e commerce alert notification, low fuel warning, traffic screen, cricket live score और voice assist, navigation turn by turn indication, navigation destination arrived जैसे फीचर्स मिलेंगे। डायमेंशंस की बात अगर की जाए तो आपको यहाँ पर 1.8 मीटर की लेंथ, 710 mm की विड्थ, 1.1 मीटर की height, wheel base 1.2 metre, ground clearance 155 और कर्व वेट आपको 109 केजी मिलेगा। अंडरबोन ट्यूबलर फ्रेम है टी वी एस Ntorq एक सौ पच्चीस सी सी एक्स टी वेरिएंट का। आइए बात करते हैं फ्रंट से। यहाँ पर देखिए हैंड ग्रिप के ऊपर आपको टेक्सचर मिलेगा, ये ब्रेक लीवर, ये आपको इंडिकेटर मिलता है, यहाँ पर आपको फ्लैग की जो है वो मिलती है बैजिंग। और ये देखिए यहाँ पर स्मार्ट कनेक्ट ऐप जो है उसकी बैजिंग मिलती है हेड के ऊपर। यहाँ पर इंडिकेटर मिलेगा आपको। यहाँ पर आपको टी वी एस का लोगो और उसी के नीचे जो आपको ये देखिए टी वी एस इंटेलीगो की बैजिंग मिलती है। साइड में आपको ग्राफिक्स दिए गए हैं Neon में और यहाँ पर आप अपनी नंबर प्लेट लगा पाएंगे। और इधर देखिए यहाँ पर आपको एनटॉर्क लिखा हुआ मिल जाएगा दूसरी साइड। आइए बात करते हैं हेडलाइट की। यहाँ पर आपको मिलेगी देखिए एलईडी हेडलाइट प्लस में एलईडी डीआरएल के साथ, जो कि कुछ ऐसी दिखती है। मैं आपको एलईडी डीआरएल है जो ऑन करके दिखा देता हूँ। ऑन करने के बाद आपको ये कुछ लुक मिलेगी फ्रंट से। यहाँ पर आपको कार्बन फाइबर की फिनिश मिलती है।
यहाँ पर आपको 125 लिखा हुआ मिलता है, उसी के साथ में ग्राफिक्स मिलते हैं। और आपको जो है फ्रंट मडगार्ड कुछ ऐसा मिलता है, देखिए Neon और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन है। फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए तो आपको मिलेगा यहाँ पर telescopic hydraulic suspension. Front brake की बात की जाए तो आपको 220 ट्वेंटी mm की मिलेगी। फ्रंट टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको 180 12 ट्यूबलेस टायर मिलता है। आप वीडियो को पॉज कर कर अपना जो है टायर सेक्शन देख सकते हैं। ये आपको टायर सेक्शन मिलेगा। यहाँ पर आपको 125 की जो है बैजिंग ये मिलेगी। टीवीएस रेसिंग और कार्बन फाइबर की फिनिश मिलती है साइड में। और ये देखिए यहाँ पर फुट रेस्ट रखने की जगह। और यहाँ पर आपको मिलता है हुक, जिसकी मैक्सिमम जो है लोडिंग कैपेसिटी थ्री के जी है। आपकी यहाँ पर लगी की। और यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा एक्स टी और वॉइस असिस्ट जो एक्टिवेट करने का है। और यहाँ पर आपको मिलती है मल्टीफंक्शनल एलसीडी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। देखिए सेंटर में आपको टीवीएस की बैजिंग मिल जाएगी। यहाँ से आप जो है मोड सेट कर सकते हैं। टू ड्राइव मोड मिलते हैं इसमें, अर्बन और स्पोर्ट, कार्बन फाइबर फिनिश। और यहाँ पर आपके जो है लो बीम हाई बीम के स्विच, इंडिकेटर का स्विच और उसी के नीचे आपको हॉर्न का स्विच मिल जाएगा। और ये आपकी हैंड ग्रिप। यहाँ पर आपको मिलेगा इग्निशन का स्विच, हैजर्ड का स्विच और आप यहाँ से वन प्रेस करके जो है इलेक्ट्रिकल स्टार्ट कर सकते हैं और लॉन्ग प्रेस करके आप वॉइस असिस्ट जो है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सेंटर में इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको Neon और डार्क मैट पर्पल का कॉम्बिनेशन मिलता है। और यहाँ पर आपको हुक मिलता है जिसकी मैक्सिमम पे लोडिंग कैपेसिटी है थ्री के जी।
यहाँ पर आपको टेक्सचर सा मिलता है सीट के ऊपर, ये देखिए। आइए बात करते हैं इंजन की। यहाँ पर आपको मिलेगा 124.8 सीसी का single cylinder four stroke fuel injected air cooled spark ignition engine, जिसकी मैक्सिमम पावर आउटपुट है 7 किलोवाट 7000 आरपीएम पर। टॉर्क की बात की जाए तो 10.6 न्यूटन मीटर का 5500 आरपीएम पर रहेगा। Ntorq 125 XT की बैजिंग आपको मिल जाएगी। एंटॉर्क आपको Neon में जो है वो लिखा हुआ मिलेगा। और यहाँ पर आप जो है देखिए एंटॉर्क की आपको यहाँ पर भी बैजिंग मिलती है। और ये आप यहाँ से फ्यूल जो है वो लीड ओपन कर पाएंगे। आपको ग्रैब हैंडल मिलता है पिलियन के लिए और यहाँ से जो आप बूट एक्सेस कर पाएंगे और फ्यूल लीड भी यहीं से खोल पाएंगे। पाँच पॉइंट छः लीटर का आपको फ्यूल टैंक मिलता है। और ये आपका पिलियन के लिए रेस्ट, ये रहा साइड स्टैंड। उसी के नीचे आपको जो है आपका डबल स्टैंड मिलता है। आइए बात करते हैं अब रियर सस्पेंशन की। यहाँ पर आपको मिलेगा toggle link gas filled hydraulic damper suspension. Brake की बात की जाए तो 130 थर्टी एम एम की ड्रम ब्रेक मिलेगी। टायर सेक्शन की बात की जाए तो 110 80 12 ट्यूबलेस आपको टायर मिलेगा सेक्शन। एलोय व्हील्स हैं आगे और पीछे। और ऐसा दिखता है आपको एग्जॉस्ट नोट। इसके अंदर आपको जो है पेपर प्लस फोम का एयर फिल्टर आता है। ऑन होने के बाद जो डिस्प्ले है आपकी कुछ ऐसी दिखेगी। ये ग्राफिक्स आते हैं।
और साथ में आप जो अपना मोड वो भी चेंज कर सकते हैं और सेट बटन दबाकर आप अपनी जो ट्रिप है उसको भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको बटन दिया गया है, वन प्रेस करके आप जो है इलेक्ट्रिकल स्टार्ट कर सकते हैं और इसी को लॉन्ग प्रेस करके आप जो है वॉइस असिस्टेंट है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। तो बताइए हमें आपको कैसी लगी TVS Ntorq 125 XT variant comment section में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।